गाइस तो अब हम स्टार्ट करते हैं Relations क्या होता है। देखिए चैप्टर का मेन जो हमारा एक्सरसाइज चैप्टर जो पूरा दिया गया है वो Relations And Functions पर दिया गया है, लेकिन जो अभी हम लोग 16 मिनट तक जो हम लोगों ने अभी रिवाइज़ किया वो क्लास 11 का रिवाइज़ किया। तो आप लोग हो सकता है कि बोल रहे होंगे कि अब ये तो सब चीज़ पढ़ा हुआ है, लेकिन मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ ताकि जो Relations में है वो यही कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट यूज़ हुआ है कार्टेशियन प्रोडक्ट का, नंबर ऑफ एलिमेंट्स का। तो इसलिए आप लोगों को जो रिवीजन करा देता हूँ कि जो लोग क्लास 11 में नहीं पढ़ पाए हैं वो लोग यहाँ से सीख सके। तो चलिए अब मैं स्टार्ट करता हूँ। जो बुक का मेन कॉन्सेप्ट है, जो बुक का मेन हमारा दिया गया है वो है Relations And Functions. तो Relations स्टार्ट करते हैं। तो रिलेशन क्या होता है? रिलेशन आप लोग जब वर्ड सुनते हैं तो आप लोगों के मन में सबसे पहले क्या आता है? तो रिलेशन आप लोग हर जगह देखते होंगे, रियल लाइफ के रिलेशन भी होते हैं और मैथमेटिक्स में भी कुछ Relations होते हैं। तो रियल लाइफ के Relations कौन से होते हैं? ठीक है, रियल लाइफ में रिलेशन होते हैं जैसे कि द रो बोलते हैं Rohan is brother of Sohan. मतलब यहाँ एक रिलेशन बन रहा है रोहन और सोहन के बीच में कि दोनों भाई है, Rohan is brother of Sohan. इस तरह से हम लोग बोल सकते हैं कि Mohan is the father of, Mohan is father of Sohan, Mohan Sohan के पिता है। तो ये मोहन और सोहन के बीच का एक रिलेशन है किस चीज़ का? फादर और सन का। तो इस तरह से रिलेशन होता है। रिलेशन का मीनिंग होता है क्या? रिलेशन का डिफिनेशन क्या होता है? तो रिलेशन का डिफिनेशन होता है relation is a connection, relation relation is a connection, relation is a connection between between और among things, okay। या दूसरा कह सकते हैं, और इसका इसका क्राइटेरिया क्या होता है कि every relation every relation involves involves minimum कम से कम टू आइडेंटिटीज या ऑब्जेक्ट, टू आइडेंटिटीज या और ऑब्जेक्ट्स लिख सकते हैं हम लोग। कि रिलेशन क्या होता है? रिलेशन एक लिंक होता है या एक कनेक्शन होता है। जैसे कि यहाँ पर कनेक्शन क्या हुआ हमारा एग्जांपल में, कनेक्शन क्या हुआ यहाँ पर कि इन दोनों के बीच में ब्रदर का कनेक्शन है। उस तरह से वहाँ पर क्या एग्जांपल लिए थे फादर का, तो वहाँ फादर का कनेक्शन था। इस तरह से यहाँ पे कनेक्शन है, लिंक है। तो जब दो चीज़ें या दो एमोंग चीज़ों के बीच में जब रिलेशन होता है या कनेक्शन होता है उसको हम लोग रिलेशन कहते हैं। और किसी भी रिलेशन को इस्टेब्लिश होने के लिए मिनिमम मिनिमम दो आइडेंटिटीज़ या दो ऑब्जेक्ट का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट हमारा रोहन था, दूसरा ऑब्जेक्ट हमारा सोहन था, ओके। अब देखते हैं हम लोग relation in mathematics. Relation mathematics में क्या होता है? तो relation relation in math. Relation in math में आप लोग भी बहुत सारे देख चुके हो, जैसे कि हमारा कोई लाइन दिया गया है, दो लाइन दिए गए हैं एम और एन, वो एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, तो हम लोग लिखते हैं कि line M perpendicular to N. इसी तरह से कोई लाइन अगर पैरेलल है, जैसे कि लाइन एम और पैरेलल है एन के, तो इस तरह से हम लोग लिखते हैं। इसी तरह से अगर कोई नंबर पी है जो कि ग्रेटर देन क्यू है, तो इस तरह से हम लोग लिखते हैं। तो इन दोनों में क्या एक रिलेशन है ग्रेटर देन का। इस तरह से अगर कोई ए सेट ए है, कोई ए, ए एलिमेंट है, ए सेट है, देखिए यहाँ पर जो हमारा है ये क्या है, सबसेट का निशान है, ठीक है। सबसेट, सबसेट में मैंने बताया था क्या होता है कि रिलेशन के अंदर जो भी ऑर्डर पेयर बनते हैं वो रिलेशन, वो हमारा सबसेट होता है। कार्टेशियन प्रोडक्ट जो अंदर ये बनते हैं, जितने भी पेयर बनते हैं, ऑर्डर पेयर्स बनते हैं, वो हमारा सबसेट होता है। तो ये सबसेट दिया गया है कि ये सबसेट ऑफ बी, मतलब बी कोई सेट है उसके अंदर का एक, एक सबसेट ए है, ये यहाँ पर एक रिलेशन दिया गया है। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि रिलेशन का डिफिनेशन तो हम लोग पढ़ चुके हैं, रिलेशन का मैथमेटिक्स में डिफिनेशन क्या होता है वो हम लोग देखते हैं। तो रिलेशन का मैथमेटिक्स में डिफिनेशन होता है a subset, a subset, a subset of Cartesian product. मतलब अगर कोई सेट ए है और कोई सेट बी है, ओके, कोई सेट ए है कोई सेट बी है, तो हम लोग अगर ए टू बी कोई एक रिलेशन ले रहे हैं तो वो जो रिलेशन आएगा वो एक सबसेट होगा कार्टेशियन प्रोडक्ट का। A relation, a relation R, और रिलेशन को हम लोग आर से डिनोट करते हैं, a relation R from set A to set B is a subset, is a subset of the Cartesian product of the Cartesian product A cross B, of the Cartesian product A cross B। तो मान लीजिए एक सेट ए है, इस तरह से दो सेट एक, एक सेट बी है, ओके, इसके अंदर कुछ एलिमेंट्स दिए गए हैं, इसके अंदर कुछ एलिमेंट, आ, कुछ दिए गए हैं एलिमेंट्स, ठीक है, ओके। तो इन दोनों का जो कार्टेशियन प्रोडक्ट होगा, इसके अंदर के जो सबसेट होंगे वो हमारा क्या होगा, रिलेशन होगा। और रिलेशन कैसे होता है, ए टू बी, ओके। अगर ए टू बी दिया गया है तो वो ए टू बी रिलेशन होगा, मतलब पहला एलिमेंट होगा वन का, दूसरा एलिमेंट होगा बी का, दूसरा एलिमेंट, पहला एलिमेंट होगा ए का, दूसरा एलिमेंट होगा बी का, एक, इस तरह से आप लोग समझ सकते हैं। तो यहाँ पर ए टू बी रिलेशन दिया गया है। और चलिए मैं आप लोगों को एक एग्जांपल लेकर बताता हूँ कि रिलेशंस किस तरह से स्टैब्लिश होते हैं। तो गाइस चलिए मैं आप लोगों को वो एग्जांपल लेकर दिखाता हूँ। तो मैंने एक एग्जांपल लिया है, एक सेट ए है जिसके अंदर के एलिमेंट्स वन टू थ्री है और दूसरा सेट बी है जिसके अंदर के एलिमेंट्स सेवन एट नाइन है।
यहाँ रिलेशन दिया गया है R from A to B. जो रिलेशन है वो कहाँ से कहाँ है, ए से बी तक है। और रिलेशन क्या दिया गया है, रिलेशन दिया गया है कि A comma B, B is equal to A comma A plus B और A belongs to A and B belongs to B. यहाँ पर कहने का पूरा मतलब क्या है कि A comma B, A comma B मतलब क्या हुआ कि जो ए है वो ए के अंदर के एलिमेंट्स है और बी क्या है, बी के अंदर के एलिमेंट्स है। रिलेशन क्या है, B is equal to A plus five, मतलब जो बी है वो ए प्लस फाइव है, इसके बराबर है ए प्लस फाइव, बी बराबर है ए प्लस फाइव के, ओके। और जो ए एलिमेंट है इसके अंदर के वो बिलोंग बिलोंग कर रहे हैं ए को और बी जो एलिमेंट है वो बिलोंग कर रहे हैं बी को, ओके। तो सबसे पहले मैं रिलेशन में इन तीनों वैल्यूज़ यानी ए के सारे वैल्यूज़ को पुट करूंगा और जो बी का मेरा वैल्यू आएगा उसको मैं पेयर बनाऊंगा। तो सबसे पहले ए को ए को मैं वन पुट करता हूँ यहाँ बी में, तो B is equal to A plus five relation दिया गया है, तो B is equal to one plus five हो गया, B is equal to six हो गया। इस तरह से मैं टू पुट किया तो B is equal to A plus five, B is equal to two plus five, B is equal to seven. A is equal to three put किया तो B is equal to A plus five, B is equal to three plus five, B is equal to eight. यहाँ मैंने पेयर बनाया, चूंकि रिलेशन ए टू बी दिया गया है तो पहला एलिमेंट ए का रखेंगे, दूसरा एलिमेंट बी का रखेंगे। तो पहला एलिमेंट वन का वन रखा, दूसरा एलिमेंट यहाँ बी का सिक्स रखा, इस तरह से टू रखा, सेवन रखा, थ्री रखा, एट रखा। तो ये मेरे तीनों क्या आ गए, ऑर्डर्ड पेयर कहेंगे, या तीनों क्या आ गए मेरे पास सबसेट्स आ गए हैं, ठीक है। ये सबसेट्स आ गए हैं और इसी को मैं क्या कहता हूँ, रिलेशन कहता हूँ। लेकिन अभी देखना हम लोगों को चेक करके क्या ये तीनों रिलेशन हैं। तीनों रिलेशन कब होंगे, जब ये जो है हमारे जो दोनों सेट दिए गए हैं वो उनके कार्टेशियन प्रोडक्ट के अंदर आते हो, उनका सबसेट हो। तो मैं जब इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट निकाला या कार्टेशियन प्रोडक्ट निकाला तो ये आया हमारे पास। तो मैंने चेक किया कि वन कॉमा सिक्स जो है इसके अंदर नहीं आ रहा है, तो क्या है, ये एक रिलेशन नहीं है। टू कॉमा सेवन और थ्री कॉमा एट आ रहा है इसके अंदर, तो ये दोनों रिलेशन है। तो ये रिलेशन नहीं है, ये रिलेशन है। तो हम लोग इसको डिनोट कैसे कर देंगे, हम लोग डिनोट करेंगे कि टू कॉमा सेवन रिलेटेड है किससे, रिलेटेड किससे है हमारा, आर से है। मतलब हम लोग कहेंगे कि टू कॉमा सेवन रिलेशन में है और थ्री कॉमा एट भी रिलेशन में है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ का रिप्रेजेंटेशन ऑफ रिलेशन क्या होता है। तो गाइस हम लोग रिप्रेजेंटेशन ऑफ रिलेशन देख रहे हैं, तो हम लोग जो है जो रिलेशन है उसको तीन तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। जो पहला मेथड है वो है हमारा रोस्टर फॉर्म, रोस्टर फॉर्म। दूसरा क्या है, दूसरा तरीका है हमारा सेट बिल्डर फॉर्म। ये सारी चीज़ें आप लोग जो है सेट चैप्टर के अंदर पढ़ चुके हैं, तो मैं लोग इन चीज़ों में ज़्यादा डीपली नहीं जाऊंगा। मैं सिर्फ आप लोगों को एक एग्जांपल से ये दोनों चीज़ें और तीनों चीज़ें समझा दूंगा कि तीनों चीज़ें क्या हैं, तीनों मेथड्स क्या हैं। एक है arrow diagram method, okay. Arrow diagram को हम लोग विजुअल रिप्रेजेंटेशन भी कहते हैं, मतलब जो रिप्रेजेंटेशन मतलब साफ साफ दिखे, जिसको हम लोग दिखा करके हम लोग दिखा रहे हैं, ठीक है, दिखा करके उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ओके। तो मैं एग्जांपल ले रहा हूँ यहाँ पर, लेट सपोज मैंने एग्जांपल लिया कि एक सेट ए है जिसके अंदर के एलिमेंट्स वन टू थ्री कॉमा फोर हैं, दूसरा सेट बी है जिसके अंदर सॉरी बी नहीं है। अब देखिए मैं आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे बताता हूँ। क्लास इलेवन में हम लोग जो पढ़ा था वो क्लास इलेवन में हम लोग रिलेशन किसके किसके बीच में पढ़ा था, किसी दो सेट के बीच में जो कि अलग अलग थे, ठीक है। ए के अंदर कुछ अलग एलिमेंट थे, बी के अंदर कुछ अलग एलिमेंट थे। लेकिन जो हम लोग क्लास ट्वेल्थ है, एलेवेंथ, ठीक है, क्लास इलेवन और लेकिन जो क्लास ट्वेल्व हम लोग पढ़ेंगे वो क्या पढ़ेंगे कि इनके अंदर जो सेट ए होगा और जो सेट बी होगा वो दोनों इक्वल होंगे। मतलब जो ए सेट है मैं उसी का उसी का क्रॉस प्रोडक्ट एक ही साथ निकालूंगा, यानी मेरे पास यहाँ दो सेट लेना नहीं है, सिर्फ एक ही सेट से मैं ए क्रॉस ए निकालूंगा। ये पूरा क्लास ट्वेल्व का जितना भी न्यूमेरिकल है, जितना भी क्वेश्चन है, वो ए क्रॉस ए पर ही बनेगा, यानी दोनों सेट यहाँ इक्वल होंगे। ओके, तो चलिए मैं इसी को इसी को मतलब कि आप लोगों को इसी चीज़ को समझाते हुए यहाँ पे एग्जांपल ले रहा हूँ। मैं यहाँ सिर्फ एक ही सेट लिया हूँ ए, जिसका मैं अगर कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालूंगा तो ए क्रॉस ए ही निकालूंगा, ना कि मेरे पास यहाँ पर कोई दूसरा दूसरा सेट है। इसलिए ये मैंने क्लास इलेवन में हम लोगों ने सीखा था, ये मैंने मतलब ये हम लोग क्लास ट्वेल्व में सीखेंगे। तो चलिए, और यहाँ पर जो रिलेशन दिया गया है ए क्रॉस ए सेट, याद रखिएगा यहाँ पर एक सेट और है ए, ठीक है। तो एक, यहाँ पर दो एक रिलेशन दिया गया है कि x minus y, y is equal to x minus one. अब समझिएगा कि x और y क्या है, तो x भी एक एलिमेंट्स है और y भी एक एलिमेंट्स है, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कि x belongs to A and y also belongs to A, मतलब यहाँ पर दूसरा कोई सेट है नहीं, तो ए ही सेट के अंदर जो है x भी आएगा और y भी आएगा, यहाँ पर कॉमा आएगा, ठीक है। और रिलेशन इस तरह से दिया गया कि y is equal to x minus one, ठीक है, मतलब दू, दूसरा ए होगा वो y is equal to x minus one होगा, ठीक है, इसका रिलेशन दिया गया है। अब सबसे पहले इन रोस्टर फॉर्म में देखते हैं। देखिए ये जो दिया गया है ये क्वेश्चन, ये किस रूप में दिया गया है, ये रिलेशन किस रूप में दिया गया है, सेट बिल्डर फॉर्म में, ये सेट बिल्डर फॉर्म में दिया गया है। मतलब इस तरह से जब दिया जाता है तो उसको सेट बिल्डर फॉर्म कहते हैं। रोस्टर फॉर्म कैसे हो, क्या होता है, हम लोग इसको कन्वर्ट कर देंगे रोस्टर फॉर्म में। रोस्टर फॉर्म होता क्या है, रोस्टर फॉर्म होता है जो आप लोग देखते हैं सिंपल सा पेयर बना हुआ, ऑर्डर पेयर बना हुआ, two comma one, three comma two, four comma three, इस तरह का जो होता है वो हमारा रोस्टर फॉर्म होता है। तो सबसे पहले हम लोग रिलेशन में पुट करेंगे वैल्यू, तो y is equal to x minus one दिया गया है यहाँ पर, तो सबसे पहला पुट करेंगे, देखिए दोनों सेट चूंकि इक्वल है तो यहाँ पर हम जो पुट करेंगे वन का एलिमेंट वन जो है वन टू थ्री फोर ही हम लोग पुट करेंगे, क्योंकि दोनों सेट में जो एलिमेंट होंगे वो इक्वल होंगे, सेम होंगे। तो y is equal to x minus one हमारा रिलेशन दिया गया है, रिलेशन यही है। पहले पुट करते हैं y is equal to one, y is equal to अगर वन पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, y is equal to one minus one is equal to zero. तो क्या जीरो हमारे सेट के अंदर है? हम मैंने आप लोग पहले ही बताया था। ऐसे तो आप लोग जो है इसको क्या आ जाएगा हमारे पास, आर वाई चूँकि वन पुट किया था जीरो आया तो वन कॉमा जीरो आ रहा है, लेकिन हम लोग जब इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालेंगे क्रॉस से तो उसके अंदर वन कॉमा जीरो नहीं आया, क्योंकि मैं पहले ही जानता हूँ कि अगर जीरो यहाँ पर वही चीज़ आएगा वाई के वैल्यू जो इसके अंदर हो तो जीरो तो इसके अंदर है नहीं, तो ये एक रिलेशन नहीं है।
तो इसको मैं नहीं जोड़ूंगा, इसको ऐड नहीं करूँगा। पुट करूँगा मैं y is equal to two, तो टू पुट किया तो क्या हो जाएगा, y is equal to two minus one is equal to आया वन। अब ये क्या रिलेशन बना, क्या ऑर्डर बना, तो टू कॉमा वन आया। तो इस तरह से y is equal to three put किया तो y is equal to three minus one, y is equal to आ गया टू, ये क्या आ गया थ्री कॉमा टू। इस तरह से y is equal to four put किया तो y is equal to आ गया four minus four minus one, ये क्या आ गया थ्री। तो हमारे पास इसका जो पेयर बना वो आया फोर कॉमा थ्री। अब हमारे पास कितना रिलेशन बन चुका है, एक दो से तीन। इसको रिलेशन का हो या सबसेट ऑफ कार्टेशियन प्रोडक्ट हो, ठीक है, बात सेम है। तो ये जो हमारा तीनों आया इसको रिलेशन के रूप में कैसे दर्शाएंगे, two comma one, three comma four, four comma three. ये क्या है मेरे, ये एक रिलेशंस है जो कि किस फॉर्म में है, रिलेशंस किस फॉर्म में है, इन रोस्टर फॉर्म। तो आप लोगों को तीन चीज़ मैंने आप लोगों को समझा दिया, दो चीज़ इन सेट बिल्डर फॉर्म और इन रोस्टर फॉर्म में आप लोग कैसे रिलेशन निकालते हैं। अब मैं आप लोगों को जो तीसरा है वो एरो डायग्राम उसको समझाता हूँ। तो गाइस आप लोग यहाँ पर दो चीज़ देख लिए, सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म। देखिए यहाँ पर जो तीनों मैंने आप लोगों को बताया कि एक रोस्टर फॉर्म होता है, सेट बिल्डर फॉर्म होता है, एरो डायग्राम या जिसको हम लोग विजुअल रिप्रेजेंटेशन भी कहते हैं। तो यहाँ पर हम लोगों ने सेट बिल्डर फॉर्म देखा। सेट बिल्डर फॉर्म में क्या होता है ना कि मैं आप लोगों को एक डिफिनेशन टाइप का दिया रहता है, जैसे कि एक डिफिनेशन है कि y जो होगा वो x माइनस वन होगा, y जो होगा x से एक कम होगा, ठीक है। तो इस तरह से एक ये दिया रहता है सेट बिल्डर फॉर्म में, जिसको मैं आप, हम लोग मान पुट पुट कर करके क्या होता है हम लोग रिलेशन निकाल लेते हैं। जो रिलेशन निकल के आता है बाद में वो क्या आ जाता है, वो रोस्टर फॉर्म में आ जाता है। जैसे ये क्या है हमारा रोस्टर फॉर्म में होता है। तो जैसे ये क्वेश्चन जो होगा हम लोगों का दिया हुआ वो कभी कभी सेट बिल्डर फॉर्म में भी दिया रहेगा, जिसमें हम लोगों को वैल्यू पुट करके लास्ट में रिलेशन निकलेगा जो कि रोस्टर फॉर्म में रहेगा। लेकिन कभी कभी क्वेश्चन में जो हम लोगों का सीधे रोस्टर फॉर्म में दिया रहता है। तो इसी तरह से एक तीसरा जो हमारा जो इसका मेथड है रिप्रेजेंटेशन करने का रिलेशन का, वो है एरो डायग्राम। तो एरो का मतलब होता है तीर, तो हम लोग तीर दिखा करके हम लोग इसको रिप्रेजेंट करते हैं। कैसे, तो एग्जाम्पल यहाँ यहाँ पर हम लोग रिलेशन ऑलरेडी जान रहे हैं क्या है, y is equal to x minus one. तो ये सेट बिल्डर फॉर्म रिलेशन है। तो इससे मैं पुट किया जब वैल्यू, तो ये आया हमारे पास रोस्टर फॉर्म में। तो रोस्टर फॉर्म से ही इसको हम लोग निकालते हैं। तो यहाँ पर क्या दिया गया है टू कॉमा वन, तो टू जो है वो किससे रिलेटेड है, वन से, तो टू कॉमा वन लिख दिया। इस तरह से थ्री किससे रिलेटेड है, थ्री कॉमा फोर, थ्री किससे रिलेटेड है, फोर से, तो थ्री फोर से रिलेटेड है। इस तरह से फोर किससे रिलेटेड है, थ्री से, फोर थ्री से रिलेटेड है। तो इस तरह से एरो से हम लोग दिखाते हैं रिलेशंस को। तो यहाँ पर सेम चीज़ हो जाएगा, क्या हो जाएगा, two comma one, three comma four and four comma three, ये हमारा रिलेशन आएगा। ओके, ये रोस्टर फॉर्म में और ये एरो डायग्राम फॉर्म में। ओके, तो गाइज एक चीज़ अभी हम लोगों का कॉन्सेप्ट छूट चुका था कि अगर कोई दो एलिमेंट है या कहें कि एक एलिमेंट है और दूसरा एलिमेंट है ए बी, एक एलिमेंट ए है और दूसरा एलिमेंट बी है किसी सेट का, तो इसके बीच में रिलेशन किस तरह से हम लोग दिखाएंगे। तो देखिए इसको दिखाने का एक दूसरा एक तरीका तो ये है कि मैं ए रिलेटेड टू बी कह दूं, यहाँ पर आर का मतलब रिलेटेड है, मतलब ए आर से रिलेटेड है। और दूसरा तरीका ये है, दूसरा तरीका है कि A comma B belongs to R, मतलब ए कॉमा बी दोनों क्या है, रिलेशन को बिलोंग करते हैं, मतलब दोनों के बीच में कोई रिलेशन है, इस तरह से भी हम लोग दर्शा सकते हैं, दिखा सकते हैं। ओके, तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को क्लियर हुआ। अब मैं आप लोगों को आगे range, domain and codomain के बारे में बताऊंगा। उसके बाद मैं आप लोगों को नंबर ऑफ सबसेट्स या नंबर ऑफ रिलेशन के बारे में बताऊंगा। चलिए आगे देखते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग डोमेन देखते हैं, डोमेन क्या होता है। तो डोमेन क्या होता है, तो डोमेन आप लोगों ने Relations की क्लास 11 में भी पढ़ चुका था। तो डोमेन क्या होता है, set of permissible, set of permissible inputs. आप पूछोगे कि परमिसिबल इनपुट क्या होता है, तो आ, मैंने एग्जांपल्स पीछे लिया था एक कि एक सेट है हमारे पास वन टू थ्री फोर, दूसरा सेट है बी सॉरी ए वन टू थ्री फोर, दोनों सेट सेम ही है ए और ए। तो इनके बीच में सेट ऑफ परमिसिबल इनपुट क्या हुआ था, हमारा रिलेशन बना था one comma two, three comma four, four comma three. Okay, तो यहाँ परमिसिबल इनपुट देखिए ए के जो जो इधर का एलिमेंट है लेफ्ट हैंड साइड का, वो हमारा इनपुट कहलाता है, और जो इधर होता है वो हमारा आउटपुट होता है। जिसे तीर यानी एरो निकलता है वो इनपुट होता है, और जिस पर जाता है वो हमारा आउटपुट होता है। तो इनपुट परमिसिबल इनपुट कौन हो गया, देखिए यहाँ पे इनपुट तो सभी है, वन टू थ्री फोर सभी इनपुट है, लेकिन परमिसिबल का मतलब वो हुआ कि जो जिससे मेरा रिलेशन बना है, तो वन से रिलेशन बना है, यहाँ पर टू थ्री से रिलेशन बना है और फोर से रिलेशन बना है। तो ये तीनों क्या हो गए हमारे परमिसिबल इनपुट हो गए, और इसी को मैं डोमेन कहूँगा। ठीक है, दूसरा चीज़ है रेंज। अब रेंज कौन है भाई, तो रेंज क्या हुआ, set of set of all permissible, all यहाँ पे भी लिख दूँ मैं परमिसिबल आउटपुट्स। ओके, तो सेम एग्जांपल लेते हैं ऊपर वाला, एक सेट ए है, सेकंड सेट भी हमारा ए है, इसके अंदर के एलिमेंट्स वन टू थ्री फोर है और इसके अंदर के एलिमेंट्स भी सेम है वन टू थ्री फोर। अब यहाँ परमिसिबल आउटपुट क्या होंगे, तो सेम टू सेम मैं आप लोगों को यहाँ रिलेशन पहले बता देता हूँ। वन कॉमा टू के बीच क्या था, थ्री कॉमा फोर के बीच था और फोर कॉमा थ्री के बीच था। तो परमिसिबल आउटपुट किसको कहेंगे, आउटपुट वो होगा जो हमारा इस साइड में हो, राइट साइड में हो आउटपुट, जहाँ पर तीर हमारा जा रहा हो, जहाँ पर जिसका तीर का हेड हो। तो यहाँ पर कौन कौन से हैं, टू है, थ्री है और फोर है, तो ये हमारे रेंज हो गए। ओके, नेक्स्ट है कोडोमेन।
कोडोमेन क्या होता है? Set of set of all possible set of all possible outputs. Set of all possible outputs का मतलब क्या हुआ कि जितने भी आउटपुट पॉसिबल हो सकते हैं। देखिए यहाँ वन टू थ्री फोर, फिर से वही एग्जांपल लेते हैं सेम टू सेम हम लोग, one two three four, one two three four, यहाँ भी है और यहाँ भी है, दोनों सेट यही है। अब यहाँ पर परमिशन इनपुट आउटपुट कौन हो गया, तो इनपुट देखिए यहाँ पर वन के साथ टू था, थ्री के साथ थ्री के साथ फोर था और फोर के साथ थ्री था। लेकिन यहाँ पर आउटपुट ये तो मेरा परमिसिबल आउटपुट हो गया टू थ्री फोर जो कि रिलेशन बना रहे हैं, लेकिन यहाँ पर क्या वन भी तो हो सकता था किसी के साथ, हो सकता था, मैं कह रहा हूँ हो तो सकता था रिलेशन किसी भी साथ के रिलेशन बन सकता था। तो ये भी क्या हो गया मेरा एक आउटपुट ही है, लेकिन ये पॉसिबल आउटपुट है, ये one two three four all possible output है, ठीक है, आउटपुट है, मतलब इससे कोई रिलेशन बन सकता था। इसको मैं चारों हो गया मेरा जितना भी पॉसिबल आउटपुट्स है वन टू थ्री कॉमा फोर, ये क्या कहलाएंगे, कोडोमेन कहलाएंगे। मतलब ऑल पॉसिबल आउटपुट्स क्या कहलाएंगे, डोमेन के को डोमेन कहलाएंगे। वन टू थ्री फोर क्या है, को डोमेन है, क्योंकि इन सभी से कोई रिलेशन स्टैब्लिश हो सकता था। यहाँ पर जो रिलेशन दिया गया है उसके हिसाब से, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर वन से कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन हो सकता था अगर कोई और रिलेशन हम लेते हैं तो। तो one comma two comma three comma four क्या हो गया, को डोमेन, क्योंकि यहाँ पे सभी पॉसिबल आउटपुट्स है ये। तो रे डोमेन रेंज और को डोमेन का भी आप लोगों को फंडा क्लियर हो गया होगा। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं नंबर ऑफ सबसेट्स या नंबर ऑफ Relations क्या होते हैं। एक चीज़ आप लोग यहाँ पर और देख लीजिए कि जो कोई भी एक पेयर दिया गया, जैसे कि यहाँ पर जो रिलेशन का पेयर क्या बनता है, one comma two, three comma four और फोर कॉमा थ्री। तो इसका जो पहला यानी एक्स वाले जो एलिमेंट होते हैं वो हमारा इनपुट होता और जो वाई वाले एलिमेंट्स होते हैं वो हमारा आउटपुट होता। देखिए यहाँ पर सिंपल हम समझ सकते हैं कि जो पहला एलिमेंट है वो लेफ्ट हैंड साइड वाला ए से है और दूसरा एलिमेंट राइट हैंड साइड वाला ए से है। तो पहला वाला हमारा इनपुट होगा, ये इनपुट है, और दूसरा वाला हमारा आउटपुट होगा, ये आउटपुट है। ओके, अब हम लोग देखते हैं नंबर ऑफ Relations क्या होते हैं। तो Relations तो हम लोग पढ़ चुके हैं। Relations क्या होता है? Relations होता है it is number of possible subsets of A cross B. Relations ये होता है it is number of possible subsets of A cross B. तो नंबर ऑफ Relations हम लोग होता क्या है या फाइंड कैसे करते हैं इसके बारे में जानते हैं। तो it is number of possible subsets of A cross B relation कहलाता है। रिलेशन बारे आप लोग अभी तक कितने एग्जाम्पल समझ चुके हैं रिलेशन क्या होता है। तो अगर कोई सेट हमारे पास ए है, मैं एक एरो डायग्राम वाला भी ले लेता हूँ। चलिए एक सेट ये है ए और दूसरा सेट बी है थ्री।
ठीक है, दूसरा सेट थ्री है, सिर्फ जिसके अंदर एलिमेंट सिर्फ थ्री है। ओके, तो यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ एलिमेंट्स रिलेशन होता है क्या, it is number of possible subsets of A cross B. तो हम लोग यहाँ पर जो है सबसेट निकालना है ए क्रॉस बी का। सबसेट ए क्रॉस बी का कैसे निकालेगा, सबसे पहले हम लोग क्रॉस प्रोडक्ट निकालेंगे ए क्रॉस बी का, तभी हम लोगों का जो है नंबर ऑफ सबसेट्स आएगा। तो क्रॉस प्रोडक्ट निकालते हैं, इसके अंदर एक एलिमेंट है वन कॉमा टू, इसको हम लोग, ये तो हमारा एरो डायग्राम है, इसको मैं रोस्टर फॉर्म में भी लिख लेता हूँ। यहाँ पर रोस्टर फॉर्म क्या हो जाएगा इसका, one comma two A and B क्या है थ्री, ओनली थ्री, इसके अंदर एलिमेंट सिर्फ थ्री है। तो नंबर ऑफ ए क्या हो गया, number of, number of elements in set A क्या हो गया टू है, और number of elements in set B क्या हो गया वन है। तो number of elements in A cross B क्या हो गया टू इंटू वन, क्योंकि हम जानते हैं फार्मूला क्या होता है, N into A, number of elements in A into number of elements in B. तो ये क्या हो गया two into one is equal to two. अब फार्मूला क्या होता है, पहले फार्मूला देख लीजिए कि हम लोग Relations, जो नंबर ऑफ Relations होता है उसका फार्मूला क्या होता है। तो नंबर ऑफ Relations होता क्या है, पहले यहाँ पर जान लीजिए कि नंबर ऑफ क्या होता है, it is number of possible subsets A cross B. मतलब इन दोनों का जो कार्टेशियन प्रोडक्ट आएगा उसके अंदर जो सबसेट्स आएंगे उसके उन सभी सबसेट कितने सबसेट्स हैं, जितने बड़े सबसेट है, नंबर ऑफ सबसेट्स है, वही हमारा Relations कहलाएगा। तो नंबर्स ऑफ रिलेशन होता क्या है, numbers of relation, numbers of relation का फॉर्मूला क्या होता है, नंबर ऑफ रिलेशन का फॉर्मूला होता है टू टू द पावर, अगर हम लोग इसको पी क्यू माने, ओके, अगर इसको हम लोग इसको एक A cross A number of number of A cross B को हम लोग पी क्यू मानूँ, मतलब ये पी क्यू बराबर टू है, ओके, इसको अगर पी क्यू हम लोग मानते हैं तो इसका जो फॉर्मूला होगा नंबर ऑफ रिलेशन का two to the power P Q होगा। मतलब जो number of relation in A cross B आएगा, नंबर ऑफ रिलेशन कह रहा हूँ मैं, नंबर ऑफ जो number of elements in A cross B आएगा वो टू टू द पावर अगर number of relation in A into B कहें, इसको number of relation, number of elements in A cross B कह सकते हैं हम लोग। तो number of elements in A cross B क्या आया है हमारे पास टू, तो अगर टू के पावर टू रखूँ तो वो क्या आ जाएगा मेरा फोर, और ये फोर ही हमारा क्या है नंबर ऑफ सबसेट्स है या रिलेशन है, नंबर ऑफ रिलेशन है। अब देखिए मैं आप लोगों को इसको प्रैक्टिकली बना कर दिखाता हूँ कि क्या सच में नंबर ऑफ रिलेशन हमारे पास चार ही है। ये तो फॉर्मूला क्या था हमारे पास two to the power P Q, P Q क्या था कि number of relations, number of elements in A cross B, तो ए क्रॉस बी का नंबर ऑफ एलिमेंट्स आया वो टू आया, और टू पी क्यू बने number of elements in A cross B two था, उसको मैंने टू के पावर पर रख दिया और वो आंसर आ गया मेरा फोर। तो क्या नंबर ऑफ रिलेशन है चार इस दोनों सेट के बीच में, हम लोग ये देखते हैं। तो सेट ए था वन कॉमा टू और सेट बी था थ्री। तो इसका सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे, कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालेंगे। कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालते हैं हम लोग। कार्टेशियन प्रोडक्ट का फॉर्मूला क्या होता है, ए क्रॉस बी। इसका पहला एलिमेंट वन है और इसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट है तो पहला एलिमेंट ये लेंगे। इसका दूसरा एलिमेंट टू है, इसका सिर्फ एक ही एलिमेंट है तो वही लेंगे। तो हमारे पास ये क्या आ गए, दो आ गए क्या, कार्टेशियन प्रोडक्ट। अब इसका कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट्स कैसे निकालते हैं, तो subsets of A cross B क्या होगा, subsets of A cross B क्या होगा। सबसे पहला जो हमारा एलिमेंट होता है या फिर सबसेट होता है वो होता है नल, नल यानी कि जिसके अंदर जीरो, जीरो एलिमेंट होते हैं वो हमारा नल एलिमेंट कहलाता है। नल, नल से नल जिसको कहेंगे नल एलिमेंट कहलाता है या नन नन सबसेट कहलाता है। तो जीरो एलिमेंट वालों को क्या कहते हैं, नल सबसेट कहेंगे। ये हमारा पहला नल सबसेट होता है। दूसरा हमारा इसका पहला एलिमेंट होता है और तीसरा हमारा टू कॉमा थ्री यानी कि इसका दूसरा एलिमेंट होता है। यानी सबसेट निकालने का सिंपल तरीका यह है कि ए क्रॉस बी के अंदर जितने भी एलिमेंट आ रहे हैं उन सबको पहले लिख दो और फिर एक एलिमेंट इसको जोड़ दो नल सेट को, और दूसरा एलिमेंट इन सभी को एक इकट्ठा करके जोड़ दो। जैसे कि यहाँ पर क्या हो गया, इकट्ठा में वन कॉमा थ्री और टू कॉमा थ्री। ये हमारा जो टोटल जो जितने भी इसके अंदर के पॉसिबल फोर, या यहाँ पे पहला, दूसरा, तीसरा और ये पूरा एक साथ है, ये पूरा एक साथ है, ये चौथा, यहाँ पर क्या आ गया, फोर पॉसिबल सबसेट्स आ गए। और फॉर्मूला से भी हम लोग जब निकाले थे two to the power P Q का फॉर्मूला से, तो क्या आया था, two to the power two is equal to four. तो यहाँ पर ये भी जो है आ, हमारा प्रूव हो गया। इसको नल एलिमेंट को हम लोग एम्प्टी सबसेट भी कह देते हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने देखा कि अगर हम लोग दो फार्मूला यानी कि A two to the power P Q से भी निकालते हैं फार्मूला से number of element number of element ज्ञात करके ए क्रॉस बी का, तो भी हमारा फोर आ रहा है। और अगर हम इन दोनों का क्रॉस कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालते हैं और कार्टेशियन प्रोडक्ट निकालने के बाद इनका सबसेट बनाते हैं, सबसेट निकालने का फॉर्मूला क्या है, तरीका क्या है कि जितने भी ए क्रॉस बी के एलिमेंट से पहले उनको लिखें, उसके बाद एक एलिमेंट हम जोड़ेंगे नल सेट यानी एम्प्टी सेट, और दूसरा एलिमेंट जोड़ेंगे इन सभी एलिमेंट, इसके अंदर दो एलिमेंट है, अगर इसके अंदर तीन चार जितने भी एलिमेंट होते हैं सभी को इकट्ठा करके जोड़ता और उसको एक सबसेट के अंदर लिख देता तो वो हमारा एक एलिमेंट कहलाता। जैसे कि दो एलिमेंट यहाँ पर जोड़ के मैंने एक साथ लिखा तो ये हमारा सिर्फ एक ही एलिमेंट हो गया, ना कि दो एलिमेंट है। तो ये एक दो तीन चार, चार मेरे पास पॉसिबल सबसेट्स आ गया। तो अब यहाँ कंफर्म होता है कि मेरा जो भी पॉसिबल सबसेट होता है किसी कार्टेशियन प्रोडक्ट का वही रिलेशन होता है। तो possible possible subsets of A cross B is equal to relation, मतलब रिलेशन और कुछ नहीं, जो सबसेट्स होते हैं किसी भी A cross B cross product का वही हमारा रिलेशन कहलाता है। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। और देखिए ये मैंने अभी अभी स्टार्ट किया इस नए चैनल को, तो प्लीज़ वीडियो को सब, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर मैंने इस इसको जो मैंने आप लोगों को पढ़ाया है इसमें मैंने कहीं पे गलती किया है या मुझे इसमें कुछ सुधार करना है तो प्लीज़ इसको कमेंट में ज़रूर लिखें, ताकि मैं आप लोगों को इससे भी और अच्छे वीडियो, अच्छे क्वालिटी के वीडियो दे सकूँ।
और मैं इससे भी अच्छे तरीके से आप लोगों को समझा सकूँ। मैंने कोशिश किया है कि मैं आप लोगों को आसान से आसान भाषा में समझा सकूँ कि Relations क्या होता है। इसी तरह से आने वाले जो चैप्टर्स हैं, integration, differentiation, application of integrals, इन सभी सभी चैप्टर्स, सभी क्वेश्चंस को मैं आप लोगों को ईजी वे में सिखाऊंगा, समझाऊंगा। तो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है। Please like the video and subscribe the channel and press the bell icon also. Thanks for watching.